Hello guys, GS for competition में आपका स्वागत है। और जैसा कि आपको पता है कि BPSC 66th 2020 का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। गाइस, बहुत ही महत्वपूर्ण ये ऐसे समय पे वैकेंसी आई है कि बिहार की राजनीति जहां एक तरफ गर्म है और वहीं बेरोजगारी का आलम भी बना हुआ है। तो गाइस, ये एक बहुत ही अच्छा स्टेट गवर्नमेंट की अपॉर्चुनिटी आपके सामने है। एग्जाम की डेट भी बिल्कुल क्लियर मेंशन की गई है कि 27 दिसंबर 2020 को एग्जाम भी हो जाएगा। गाइस, इतने कम समय में हम कैसे तैयारी करें, ये सबसे महत्वपूर्ण। गाइस, मैं पहले आपको बता दूं, मैं, मैंने आईएएस का दो बार इंटरव्यू दिया है और जबकि bpsc में भी मैं इंटरव्यू में बैठ चुका हूं। तो गाइस, मैं आपको एक वेल स्ट्रेटेजी बताता हूं कि किस तरह से एग्जाम की तैयारी करें कि आप 66 2020 bpsc का एग्जाम क्रैक कर पाए। पहले मैं आपको बता दूं कि फॉर्म भरने का जो स्टार्टिंग डेट है, फॉर्म आप फिलअप कर सकते हैं 28 सितंबर 2020 से आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, जबकि इसका लास्ट डेट है फॉर्म फिलअप करने का 20 अक्टूबर 2020। गाइस, ये लास्ट डेट है, इसमें आप 20/10 तक आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, यानी आपके पास समय काफी है। इस दौरान पहले आप फॉर्म फिलअप कर दें और अपने उन इंस्ट्रूमेंट को यूज करें जिससे ये पूरा एग्जाम निकलेगा। गाइस, लास्ट तक वीडियो जरूर देखना। यकीन मानो अगर इस स्ट्रेटेजी के साथ अगर आप तैयारी करोगे तो यकीन मानिए bpsc का पेपर आपका जरूर निकलेगा। तो लास्ट तक वीडियो जरूर देखिए गाइस। यहां पर मैं आपको बता दूं, जैसा कि bpsc में अभी पोस्ट जो है इस बार 66th में जो पोस्ट आई है वो 731 पोस्ट है। तो 731 की बात करें तो अप्रॉक्स जो ये रिजल्ट देगा, अप्रॉक्स मान के चलिए कि लगभग लगभग 4 से 5 हजार मेंस के लिए रिजल्ट आएगा। अतः मेंस का भी एग्जाम कैसे तैयार करें इसको तो मैं बाद में बताऊंगा, लेकिन पीटी कैसे क्रैक होगा इस पे हम विस्तार से डिस्कस करने जा रहे हैं गाइस। तो 731 पोस्ट बहुत अच्छा पोस्ट है। अगर देखा जाए वर्तमान समय के सिचुएशन के अकॉर्डिंग पोस्ट तो सही है, और जब ये फाइनल रिजल्ट आएगा तो यकीन मानिए कम से कम ये 1500 पोस्ट हो जाएगा। परीक्षा का पैटर्न जैसा कि पीटी का आपको बता दूं, पीटी के पेपर में यानी प्री टेस्ट में आपका परीक्षा का पैटर्न क्या होगा पहले समझ लीजिए। जनरल स्टडीज से 150 क्वेश्चन होंगे और आपको 2 घंटे का समय एग्जामिनेशन हॉल में दिया जाएगा, यानी 150 क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए 2 घंटे का समय रहेगा और इस 2 घंटे में 150 क्वेश्चन की तैयारी कैसे की जाए अब हम इस पर विस्तार से डिस्कस करने जा रहे हैं। सबसे पहले कितना पढ़ें और कैसे पढ़ें गाइस, तो मैं आपको बता दूं, अगर एक स्टूडेंट नॉर्मल स्वस्थ है और प्रतिदिन वो सात से आठ घंटे की स्टडी करता है, यानी सेवन टू एट आवर्स। अगर आप सात से आठ घंटे की स्टडी डेली करते हैं, मन बनाकर बिल्कुल करते हैं गाइस, तो यकीन मानिए सफलता आपके कदम चूमेगी। मैं मान लेता हूं एक एग्जांपल कि आप सात घंटा डेली पढ़ रहे हैं और छह दिन लगातार कंटिन्यू पढ़ रहे हैं, तो गाइस एक वीक में आप बयालीस घंटे की स्टडी करोगे, लगभग लगभग बयालीस घंटे की स्टडी आप करने जा रहे हो। अब यहां पर समझने वाली बात है कि अगर आप एक वीक में जैसा कि सात घंटे की स्टडी कर रहे हैं और सिक्स डेज स्टडी करें तो बयालीस घंटे की स्टडी होती है, और अगर आप चार वीक स्टडी करते हैं तो गाइस चार दूनी आठ और चार छक सोलह, यानी एक सौ अड़सठ घंटे एक मंथ में ऑन एन एवरेज। अगर एक मंथ की बात करूं तो एक मंथ में आप लगभग लगभग 168 आवर स्टडी करने जा रहे हैं। और गाइस अगर आप यहां पर तीन मंथ लगातार अगर स्टडी करते हैं गाइस, तो आठ या चौबीस का चार और दो और छह या अठारह और दो बीस और दो तीन एकम तीन और पांच, पांच सौ चार घंटे आपके पास हैं। यानी पांच सौ चार घंटे में आप पूरा बिहार का ये एग्जाम निकाल सकते हैं। यानी आपके पास बहुत समय है गाइस, पांच सौ चार घंटे। अगर आप अपनी जिंदगी का ये पांच सौ चार घंटे देते हैं तो यकीन मानिए सफलता आपके कदम चूमेगी। अब यहां पर पढ़ना कैसे है, पांच सौ चार घंटे को कैसे यूटिलाइज करें। गाइस देखिए, आपके पास मैं एक रफली मान के चल रहा हूं कि आपके पास पांच सौ चार घंटे हैं और आप एक टारगेट बना रहे हैं कि पांच सौ चार घंटे मुझे एग्जाम निकालना है। आपके सामने जनरल स्टडीज में history, geography, polity, economics, science, current affairs, इतने सारे सेक्शन और साथ साथ में बिहार का आपके पास जीके भी है, यानी बिहार जीके से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो गाइस यहां पर अगर मैं हम बात करें तो आपके सामने पांच सबसे महत्वपूर्ण section history, geography, polity, economics और साइंस और current affairs के साथ साथ बिहार जीके है। तो गाइस यहाँ पे बांट लीजिए। देखिए यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण है कि यहाँ पर हिस्ट्री की बात करें तो आपको हिस्ट्री के लिए लगभग लगभग सौ घंटे का समय निकालना पड़ेगा, यानी हंड्रेड आवर्स आपको हिस्ट्री में देना है। अब इस हंड्रेड आवर्स में हिस्ट्री में क्या-क्या पढ़ें, ये सबसे इंपॉर्टेंट। अगर मैं हिस्ट्री की बात करूं तो गाइस कुछ नहीं करना। देखिए आप बहुत सारे आ, वीडियो भी देख रहे होंगे कि ये पढ़ लीजिए वो पढ़ लीजिए। मेरा मानना है कि भाई आप देखिए बहुत ज्यादा किताबों के चक्कर में ना पड़ें। आप सीधे सीधे अगर आप पहले से तैयारी कर रहे हैं या आप तैयारी करने की सोच रहे हैं गाइस, तो सीधे सीधे यकीन मानिए आपको करना क्या है कि ancient history, ancient history मेडिवल हिस्ट्री और साथ साथ में मॉडर्न हिस्ट्री। यहाँ तीन सेक्शन से क्वेश्चंस आएगा। अगर आपके पास एनसीईआरटी का नोट्स है, एनसीईआरटी का नोट्स है, तो गाइस उसको रटना शुरू कर दीजिए, सीधे सीधे रटना शुरू कर दीजिए। यानी एंशिएंट हिस्ट्री, मेडिवल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री में एनसीईआरटी अगर आपने नहीं पढ़ी है तो पढ़िए गाइस, क्योंकि क्वेश्चंस यहीं से बनते हैं, एनसीईआरटी से ही क्वेश्चंस आता है। और अगर आप और ज्यादा इच्छुक हैं कि मैं बुक भी पढ़ना चाहता हूं, तो यहाँ पे बुक में केसी श्रीवास्तव की बुक पढ़ सकते हैं। केसी श्रीवास्तव, आप केसी श्रीवास्तव की बात करें तो केसी श्रीवास्तव आप जो है गाइस एंशिएंट हिस्ट्री के लिए पढ़ सकते हैं यहाँ पर। साथ साथ में आप चाहें तो एलपी शर्मा, एलपी शर्मा की किताब आप मेडिवल हिस्ट्री के लिए पढ़ सकते हैं। और एलपी शर्मा के साथ साथ अगर आप मॉडर्न हिस्ट्री के लिए पढ़ना चाहते हैं तो बीएल ग्रोवर की किताब पढ़ लीजिए, काफी है। बीएल ग्रोवर की किताब पढ़ लीजिए। इन तीन राइटर की किताब अगर पढ़ते हैं तो हिस्ट्री पूरा तैयार, यकीन मानिए इससे बाहर आएगा ही नहीं। यानी हंड्रेड आवर्स में आपको एनसीईआरटी भी देखनी है और साथ साथ में बुक्स भी देखना है। तो वेल प्लान बनाइए, एक एक चैप्टर वाइज पहले ढूंढिए कि कौन कौन से क्वेश्चन अब तक bpsc में पूछे गए, तो पहले क्वेश्चन को एनालाइज करिए और टॉपिक वाइज इन किताबों से उठाकर पढ़िए। और अगर शॉर्ट में नोट्स बना सकते हैं तो शॉर्ट में नोट्स भी बनाइए। यकीन मानिए हंड्रेड घंटे में, सौ घंटे में पूरा हिस्ट्री तैयार किया जा सकता है। अब यहाँ पे बारी आती है ज्योग्राफी की। गाइस अगर आपकी ज्योग्राफी स्ट्रांग नहीं तो ज्योग्राफी स्ट्रांग हो जाएगी बहुत ही आसानी से। गाइस ज्योग्राफी में सिर्फ दो चीजों पे फोकस कर दीजिए। पहला, पहला Indian geography, Indian geography guys, Indian geography, और साथ साथ में आपको दूसरा आपको physical geography guys, physical geography. अगर इन दोनों की तैयारी करनी है तो यकीन मानिए सबसे बेस्ट, सबसे बेस्ट है आपका इलेवेंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी। बस इलेवेंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी, अगर आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी को पढ़ते हैं और इसके साथ साथ गाइस बस एटलस, अगर एटलस पढ़ लेते हैं आप तो यकीन मानिए ज्योग्राफी का क्वेश्चन छूटेगा ही नहीं। इसके लिए भी आपके पास हंड्रेड आवर्स हैं, आप हंड्रेड आवर्स में पूरा इसे पढ़ सकते हैं गाइस। और अगर आप बुक की बात करें कि बुक बताइए तो बुक में आप माजिद हुसैन की किताब पढ़ सकते हैं। माजिद हुसैन पढ़ लीजिए, काफी है माजिद हुसैन।
माजिद सर की किताब पढ़ लीजिए, माजिद हुसैन के, यकीन मानिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण और सबसे सटीक किताब है। आप यहां पर किताब की सिर्फ सहायता थ्योरी को समझने के लिए लीजिए और कंटेंट को हमेशा मगअप करने का प्रयास करें, और खास तौर से ज्योग्राफी को एटलस के थ्रू पढ़ोगे तो सफलता मिलेगी कंफर्म, और bpsc में यहां से आप क्वेश्चन पकड़ लेंगे। गाइस लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिए, एक एक चीज बताता जा रहा हूं, अपना अनुभव बता रहा हूं किस तरह से एग्जाम निकाला जाता है गाइस। अब यहां पे पॉलिटी का सेक्शन आ गया कि पॉलिटी की तैयारी कैसे की जाए। पॉलिटी गाइस, अगर पॉलिटी की बात करें तो सीधे सीधे मैं आपको बता दूं, इसके लिए कोई एनसीईआरटी पढ़ने की जरूरत नहीं है। अगर आपके पास किसी भी फैकल्टी का क्लास नोट्स है, क्लास नोट्स है तो मेरा मानना है कि सबसे पहले आप क्लास नोट्स को प्रेफर करें, क्लास नोट्स को प्रेफर करें, और क्लास नोट्स के साथ साथ लक्ष्मीकांत सर की बुक को फॉलो कर लीजिए। यकीन मानिए सारे के सारे क्वेश्चंस यहां से आ जाएंगे। और साथ साथ में करंट में जो भी चेंजेस हुए हैं या करंट में कोई भी अमेंडमेंट अगर पॉलिटी में हुआ है, कॉन्स्टिट्यूशन में कोई संशोधन हुआ है, तो उसको ध्यान से देखिए। गाइस पॉलिटी के लिए आपके पास ज्यादा समय नहीं रहेगा, मात्र 80 आवर्स में आपको ये पूरा पॉलिटी कवर करना होगा। यकीन मानिए पूरा 80 घंटे में पॉलिटी पढ़िए, वेल स्ट्रेटेजी बनाकर, यकीन मानिए यहां से भी पूरा आप क्वेश्चन पकड़ सकते हैं गाइस। यानी पॉलिटी अप्रॉक्स 80 घंटे में आपको कंप्लीट कर देनी है, क्लियर। और साथ साथ में याद रहे, साथ साथ में रिवीजन भी देते रहें, साथ साथ में रिवीजन भी देंगे तो वो आपके लिए सबसे ज्यादा बेनिफिट देगा। इसलिए ध्यान रहे कि पॉलिटी के लिए 80 घंटे ही देने हैं आपको। अब यहां पर इकोनॉमिक्स की तैयारी कैसे करें, किस तरह से इकोनॉमिक्स के सेशन को तैयार करें, ये सबसे इंपॉर्टेंट कि इको की आखिर तैयारी कैसे की जाए, इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स की तैयारी कैसे की जाए बिहार के लिए। तो मैं आपको सीधे सीधे बता दूंगा इस कोई भी ऐसी किताब नहीं है जो इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन को डायरेक्ट आपके एग्जाम में पकड़वा दे। मैं अपना पूरा अनुभव कह रहा हूं कि कोई ऐसी किताब नहीं है। इससे अच्छा है कि अगर आप इकोनॉमिक्स की तैयारी करना चाहते तो यकीन मानिए मेरे दोस्तों, पिछले 10 साल के 10 साल के पेपर को जाकर चेक करें कि इकोनॉमिक्स में क्वेश्चन कहां से आते हैं। ऑन टॉपिक को चुनिए, टॉपिक को चुनिए कि इस, इस टॉपिक से इकोनॉमिक्स में क्वेश्चंस पूछे गए हैं। क्लियर? अगर आप इसको फॉलो करते हैं तो यकीन मानिए आप ज्यादा बेटर तैयार कर सकते हैं। किसी के चक्कर में मत पड़िए कि इकोनॉमिक्स के लिए ये बुक पढ़ लूं, ये बुक पढ़ लूं। भाई आप डायरेक्ट इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन को डायरेक्ट नहीं पकड़ सकते हो, इसलिए पिछले 10 साल के पेपर को पहले जाके एनालाइज करो और हर एक क्वेश्चंस को निकाल कर टॉपिक वाइज स्टडी करने का प्रयास करो। लेकिन फिर भी अगर आप कहोगे कि नहीं मैं कहां से पढ़ूं, तो सीधे-सीधे मैं आपको बता दूं, सीधे-सीधे इसको भी नोट से प्रेफर करें। अगर आपके पास किसी भी फैकल्टी का अगर इकोनॉमिक्स का नोट्स है, इकोनॉमी का नोट्स है, तो आप जाकर पहले उसको प्रेफर करें, क्योंकि समय कम है और इकोनॉमिक्स को ज्यादा तैयार करना है, ठीक है। और यहां पर एक बात याद जरूर रखना, इकोनॉमिक्स के लिए गाइस करंट इकोनॉमी को सबसे ज्यादा प्रेफर करना, क्योंकि करंट इकोनॉमी को प्रेफर करोगे तभी bpsc के एग्जाम में आप इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन को पकड़ सकते हैं। तो यहां पे कोई बुक की जरूरत नहीं है, यकीन मानिए बुक की जरूरत नहीं है, बल्कि आप 10 साल के क्वेश्चन को एनालाइज करके पहले उनके टॉपिक्स को खुद चुनिए और अलग-अलग किताबों से उन टॉपिक को पढ़िए या नोट से पढ़िए, यकीन मानिए इकोनॉमिक्स के सारे क्वेश्चन पकड़ में आ जाएंगे। अब यहां पे रही बात साइंस की तैयारी कैसे की जाए। साइंस, अब यहां पे साइंस की बात करें तो साइंस में तीन सेक्शन है। साइंस में आपका पहला तीन सेक्शन है। पहला बायो का सेक्शन है गाइस, बायो है, फिजिक्स है और साथ साथ में केमिस्ट्री है। अब यहाँ पे सबसे ज्यादा नंबर क्वेश्चन जो साइंस के आते हैं आपके, वो सबसे ज्यादा बायो से आते हैं। तो जब मैं तैयारी करता था तो बायो के लिए सीधे सीधे मैंने स्पेक्ट्रम को पकड़ लिया था और साथ साथ में टाटा मैग्रा हिल्स की बुक ले ली थी। लेकिन मैंने सबसे ज्यादा प्रेफर टाटा मैग्रा हिल्स को प्रेफर किया था। और टाटा मैग्रा बुक को आप अगर यहां से साइंस के पोर्शन को पढ़ते हैं तो कोई क्वेश्चन छूटेगा ही नहीं। एक एक टॉपिक वाइज सेल्स को उठा करके लास्ट तक एक एक डायमेंशन को पढ़ते जाइए। यकीन मानिए अगर आपको लगता है टाटा मैग्रा बहुत ज्यादा कठिन है तो मैं आपको एक और उपाय बता देता हूं। एक लूसेंट आपने सुना होगा, लूसेंट का साइंस वाला पार्ट याद रखना, Lucent special science, special science आती है, स्पेशल लूसेंट की एक और किताब आती है, स्पेशल साइंस ही आती है। अगर आप यहां से भी अगर साइंस को पढ़ लें तो यकीन मानिए bpsc में सारे क्वेश्चन पकड़ में आ जाएंगे साइंस के, कोई क्वेश्चन नहीं छूटेगा। अतः आपके ऊपर डिपेंड करता है क्या टाटा मैग्रा हिल्स की बुक को पढ़कर आप आगे बढ़ेंगे या लूसेंट की किताब को लेकर आगे बढ़ेंगे, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। सीधे सीधे कह रहे होंगे कि भाई लूसेंट तो गाइड है, लेकिन गाइड नहीं है, रामबाण है। अगर उसमें से अगर कंटेंट अगर आपने साइंस का पढ़ लिया तो यकीन मानिए 20 से 25 क्वेश्चन साइंस के होते हैं और 20 से 25 क्वेश्चन साइंस के आपके बिल्कुल कंफर्म पकड़ में आएंगे, बिल्कुल आएंगे गाइस। अब यहां पर डिपेंड करता है कि मैं अब यहां पर current affairs की तैयारी कैसे करूं। Current affairs friends, current affairs के लिए आप ध्यान रखना है, यहां पे दो तरह के current affairs हैं। सबसे पहला आपको national current affairs, national current affairs के साथ साथ स्पेशल बिहार current affairs भी पढ़ना पड़ेगा। बिहार current affairs भी आपको पढ़ना पड़ेगा। मैं आपको पहले बता दे रहा हूं कि अगर आप बिहार के current affairs को नहीं पढ़ कर गए तो क्वेश्चन current affairs का नहीं बनेगा, यकीन मानिए नहीं बनेगा। अगर यकीन ना हो तो पिछले साल का पेपर देख लेना, 7 से 8 क्वेश्चन तो बिहार के current affairs से ही पूछा था। अतः फ्रेंड्स बिहार के current affairs को जरूर पढ़ें, कोई भी लोकल मैगजीन ले लीजिए और लगभग लगभग पिछले 7 महीने का, 7 मंथ का जो भी बिहार में घटनाएं घटित हुई सारा current affairs को रट जाइए, घोट के पी जाइए। और नेशनल current affairs और इंटरनेशनल current affairs की बात करें तो इसके लिए आप अगर आपके पास प्रतियोगिता दर्पण अगर आप पढ़ते हो, प्रतियोगिता दर्पण पढ़ते हो गाइस, अगर आपके पास एक साल का पूरा अगर मैगजीन का सेट है तो इसी को पढ़िए। और याद रहें, अगर आप प्रतियोगिता दर्पण नहीं पढ़ना चाहते तो मेरा मानना है कि आप घटना चक्र पढ़ लीजिए। घटना चक्र अगर आपने पढ़ लिया तो ये रामबाण काम करेगा और current affairs के क्वेश्चंस यकीन मानिए bpsc में इससे बाहर नहीं रहेगा। अगर आपने मंथली current affairs पढ़ा है तो आपके लिए सबसे बेटर। अगर एक साथ पढ़ना चाहते हैं तो घटना चक्र खरीद लीजिए और रट जाइए। और साथ साथ में बिहार जीके को भूलना नहीं, बिहार जीके को भी भूलना नहीं है, बिहार जीके की तैयारी करनी है। यहां पर आप बिहार जीके के लिए स्पेक्ट्रम की एक स्पेशल आती है, स्पेक्ट्रम, स्पेक्ट्रम की जो है एक बिहार जीके बुक आती है, आप अगर उसको परचेस कर लेंगे तो आपके लिए काफी ज्यादा रहेगा। इन सब के लिए यानी current affairs, national current affairs, Bihar current affairs और बिहार जीके के लिए गाइस कम से कम याद रखना 75 आवर्स का समय जरूर देना, जरूर देना, क्लियर। और यहां पर साइंस के लिए जो है लगभग लगभग 100 आवर्स देने हैं, ध्यान रखना 100 घंटे कम से कम साइंस को जरूर देना, अंडरस्टैंड। और बाकी का जो इकोनॉमिक्स का है, इकोनॉमिक्स में आप गाइस यहां पर इकोनॉमिक्स की बात करें तो 60 आवर्स आप इकोनॉमिक्स को भी दे सकते हैं और बाकी समय जो भी बचेगा उसमें सिर्फ रिवीजन करिए, रिवीजन करिए। मैं आपको इस चैनल के माध्यम से डेली 50 क्वेश्चन का सेट दूंगा, डेली 50 क्वेश्चन का सेट दूंगा और यकीन मानिए बिल्कुल लेवल bpsc की तरह रहेगा और अपने को इवेल्युएट करके खुद बताते चलिएगा कि आप कितना और कितना सटीक तैयारी कर रहे हैं। तो गाइस I hope कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया हो। Thank you, take care. और कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और लाइक और शेयर जरूर करें।